नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ दिग्गज एक ऑटो कंपनी के बारे में, मतलब ऑटो इंडस्ट्री से बिलोंग करने वाला एक दिग्गज टू एंड थ्री व्हीलर बनाने वाला कंपनी के बारे में। तो आप सबसे पहले नाम देख चुके हैं बजाज ऑटो, क्योंकि बजाज ऑटो इंडिया का टू एंड थ्री व्हीलर बनाने वाला सबसे बड़ा कंपनी है, सबसे बड़ा। मतलब अ, इस कंपनी के बारे में आज बात करूँगा क्योंकि इस कंपनी का सेल्स का जो रिपोर्ट है फरवरी मंथ का वो भी आ चुके हैं और सबसे बड़ी एक ब्रेकिंग न्यूज भी आ चुके हैं इस कंपनी के ऊपर। तो बहुत ज़्यादा प्रेशर क्रिएट हो चुके हैं। तो उस प्रेशर के कौन सा वो प्रेशर, कौन सा वो कारण है, उसके बारे में जरूर बात करूँगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको daily basis stock market information and update चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो चलो सबसे पहले देख लेते हैं कंपनी का कौन सा वो रिजल्ट है, अ, कंपनी ने फरवरी मंथ में किस तरीके से सेल्स का रिपोर्ट पब्लिश किया और दूसरी बात जो सेकंड न्यूज़ है उसके बारे में भी कवर करूँगा। तो वीडियो को पूरा एक एक करके, अ, डिटेल्स में देखना, बहुत सारे चीज़ आपको जानने को मौका मिलेगा। देखिए आप इन, एक इन्वेस्टर है, इन्वेस्टर का मतलब आपको हमेशा अपडेट होना चाहिए। आप अपडेट नहीं रहेंगे तो आपका पोर्ट-, पोर्टफोलियो सिक्योर नहीं, मतलब सिक्योर नहीं रहेगा। साथ ही साथ देखिए इस, अ, गिरावट के माहौल में, मतलब यहाँ पे ये जो मार्केट का जो अभी फिलहाल का जो सिनेरियो चल रहा है, डेली बेसिस डाउनफॉल, निफ्टी तो, अ, 16,500 रेंज भी, अ, क्रॉस कर चुके हैं। मतलब कितना भारी भरकम गिरावट हुआ है, आप एक बार सोच लीजिए। तो इस टाइम में क्या करना चाहिए, बहुत सारे रिटेल निवेशक इसी टाइम में पैनिक होकर, अ, खुद का शेयर बेच देते हैं। मानता हूँ मैं, खराब शेयर में आप इन्वेस्ट करके रखे हैं तो ऑब्वियसली आप वहाँ से निकल जाइए। अगर अच्छा खासा पोर्टफोलियो आप बना के रखा है, अच्छा खासा स्टॉक लेकर जो फ्यूचर ओरिएंटेड है और जिसका फाइनेंशियल और फिजिकल सारे के सारे, अ, डिटेल्स, अ, स्ट्रांग है, तो उस कंपनी के ऊपर आपको जरूर बने रहना होगा। तो इसीलिए मैं इस, इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल्स में बताऊंगा। तो मेरे सारे वीडियो आप देखते रहिए, सारे के सारे इन्फॉर्मेशन आपको बहुत इन्फॉर्मेबल लगेगा और आपको एक अच्छा खासा इन्वेस्टर भी बनाएगा। तो चलो देख लेते हैं कौन सा वो न्यूज़ है। तो सबसे जो पहले मैं बात करूँ तो यहाँ पे सेल्स का रिपोर्ट। तो देखिए कंपनी का, अ, यहाँ पे जो सेल्स का रिपोर्ट आया है फरवरी 2022, फरवरी 2021, तो यहाँ पे परसेंटेज भी दिया गया है, आप परसेंटेज के हिसाब से देख, देख पाएंगे। तो देखिए टोटली जो टू, टू व्हीलर का जो सेल्स है डोमेस्टिक और एक्सपोर्ट, तो डोमेस्टिक का जो सेल्स है वो देखिए 96,523 यूनिट, जो पहले था 1,48,934 यूनिट, मतलब एक साल के अंदर कितना, अ, रेशियो कम हो गया आप खुद ही देख लीजिए, 35% का सेल्स डाउन। तो डोमेस्टिक में पहले सेल्स डाउन हो चुके हैं। और एक्सपोर्ट के बारे में मामले में बात करूँ तो टोटल जो टू व्हीलर एक्सपोर्ट किया, ज़्यादातर देखिए इंडिया में कितना माल बेच रहा है उससे ज़्यादा बाहर की कंट्री में माल बेच रहा है हीरो मोटो को। तो देखिए one lakh eighty two thousand eight hundred fourteen unit, जो, अ, पिछले सालों में क्या था, पिछले साल में one lakh eighty three thousand six hundred unit, मतलब एक सेम टू सेम लेवल का था, तो इसलिए परसेंटेज यहाँ पे कुछ दिया गया नहीं।
तो सब टोटल के बारे में बात करूँ तो टोटल जो टू व्हीलर जो एक्सपोर्ट और टोटल डोमेस्टिक जो सेल्स किया वो two lakh seventy nine thousand three hundred thirty seven unit बेचा गया। मगर पिछले सालों में क्या था, three lakh thirty two thousand, मतलब सिक्सटीन परसेंट सेल्स का down, sixteen to seventeen percent sales का डाउन होना कोई आम बात नहीं है, बहुत ज़्यादा प्रेशर क्रिएट हो जाता है। क्योंकि देखिए पहले तो बात इस कोरोना के सिचुएशन में सेल्स डाउन हो गया था, फिर से यूक्रेन और रसिया के बीच में जो वायर चल रहा है तो इस वायर में ऑब्वियसली प्रेशर हर मार्केट के हर इंडस्ट्रीज़ के ऊपर है। तो यहाँ पे भी थोड़ा सा प्रेशर देखने को मिला। और यहाँ पे देखिए कमर्शियल व्हीकल, जितने सारे कमर्शियल व्हीकल है, मतलब जितने सारे थ्री व्हीलर बनाते हैं, डोमेस्टिक एंड एक्सपोर्ट, देखिए डोमेस्टिक में सोलह हज़ार दो सौ दो सौ से ज़्यादा और पिछले सालों में था, सॉरी पिछले सालों में था फिफ्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड, मतलब टू परसेंट का जंप है यहाँ पे। ऑब्वियसली डोमेस्टिक में थोड़ा सा सेल्स ग्रोथ हुआ मगर एक्सपोर्ट कम हो गया, ट्वेंटी थाउजेंड फोर हंड्रेड पिछले सालों में था ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड, मतलब ट्वेंटी थ्री परसेंट का सेल्स डाउन हो गया। सब टोटल के बारे में बात करूँ, टोटल थी थर्टी सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, पहले था फोर्टी टू थाउजेंड फोर हंड्रेड, मतलब फोर्टीन परसेंट का सेल्स डाउन। तो देखिए हर डेटा यहाँ पे डाउनफॉल में है, तो कुछ चीज़ पॉजिटिव में है मगर परसेंटेज वाइज देखा जाए तो सब टोटल टोटली डाउनफॉल में है। तो domestic two wheeler and two wheeler and plus CV जो इसका जो गाड़ियाँ है वो डोमेस्टिक देखिए यहाँ पे थर्टी टू परसेंट का सेल्स डाउन, क्योंकि एक्सपोर्ट भी देखिए करीबन करीबन थ्री परसेंट का सेल्स डाउन, कुल मिलाकर सिक्सटीन परसेंट सेल डाउन। तो इस तरीके से डेटा अगर चलते रहे, इस तरीके से परफॉर्मेंस अगर चलते रहे तो कंपनी के लिए बहुत बहुत प्रेशर क्रिएट हो सकते हैं। तो मेरे कहने का मतलब है कंपनी का जो सेल्स का फिगर है वो जो आज के जो दूसरा इस कंपनी का ब्रेकिंग न्यूज है उसी के ऊपर डिपेंड करते हैं। देखिए पहली बात, एक आ, सेल्स का रिपोर्ट में पिछले मंथ में भी आपको दिखा था, पिछले दिसंबर मंथ के भी दिखाया था, नवंबर दिसंबर हर मंथ के मैं डेटा आपको दिखाता रहता हूँ, क्योंकि देखिए डेटा देखकर ही आपको एक अंदाजा लग जाएगा कि आपका आ, जो परफॉर्मेंस है, आ, मतलब कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो किस तरीके से हो रहा है। तो उसी के ऊपर बेसिस से आप कंपनी के ऊपर निवेश करेंगे कि नहीं करेंगे, अगर निवेश करके रखे हैं तो आपको निकल जाना चाहिए कि नहीं चाहिए। देखिए एक अंदाजा लग जाएगा कि कंपनी के बारे में, कंपनी में क्या चल रहा है। तो देखिए कंपनी का सेल्स मतलब बंद नहीं हुआ, कम हो गया, थोड़ा सा कम हुआ। देखिए फिर भी रिकवरी कर सकते हैं। जो अगर जो सेकंड जो यहाँ पे न्यूज़ है, ये न्यूज़ अगर ठीक ठाक हो जाता है तो देखिए एक्चुअली ऑटो इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा प्रेशर है किसके लिए, वो है सेमीकंडक्टर। तो सेमीकंडक्टर का शॉर्टेज के कारण से ही सबसे ज़्यादा प्रेशर में दिखने को मिला है ऑटो इंडस्ट्रीज, क्योंकि देखिए ऑटो इंडस्ट्रीज में प्रेशर होने का मेन रीजन है सेमीकंडक्टर। अगर सेमीकंडक्टर ही नहीं रहेगा, मतलब सेमीकंडक्टर ही अगर ज़्यादातर शॉर्टेज देखने को मिलेगा तो कंपनी किस तरीके से सेल्स करेगा। तो आप खुद ही देख लीजिए कि यहाँ पे जो सेकंड न्यूज है वो ज़बरदस्त है। आपको यहाँ पे देखिए सेमीकंडक्टर शॉर्टेज, यहाँ पे देखिए hurts business impact to Russia and Ukraine war, यहाँ पे देखिए रशिया एंड यूके मतलब यूक्रेन के बीच में जो विवाद चल रहा है, जो जो वायर का जो सिचुएशन मतलब वायर ऑलमोस्ट चल रहा है, तो उसलिए क्या हो रहा, सेमीकंडक्टर का जो शॉर्टेज दिख रहा है, क्योंकि देखिए बहुत सारे कंट्रीज में इस तरीके से प्रोडक्ट इंडिया में इंपोर्ट किया जाता है, सेमीकंडक्टर इंपोर्ट किया जाता है। तो अगर वायर के टाइम पे बहुत सारा कंट्रीज एक्सपोर्ट करना बंद कर देते हैं, तो इसीलिए शॉर्टेज के प्रॉब्लम से अगर गाड़ियाँ नहीं बनेंगे तो सेल्स कहाँ से करेगा। देखिए मार्केट में डिमांड है, मगर डिमांड फिलअप करने के लिए आपके पास तो माल भी होना चाहिए ना। तो इसीलिए ज़्यादातर प्रेशर इसीलिए देखने को मिल रहा है, क्योंकि देखिए माल के शॉर्टेज के कारण से ही ज़्यादातर मार्केट में प्रेशर देखने को मिला। तो देखिए यहाँ पे देख सकते हैं बजाज ऑटो, जो टू व्हीलर थ्री व्हीलर बनाने वाला दिग्गज कंपनी, इंडिया का नंबर वन कंपनी भी आप बोल सकते हैं। तो ये कंपनी का जो रिपोर्ट है, ये रिपोर्ट के माध्यम से जो बताया जा रहा है कि कंपनी का जो सेल्स है वो टोटली 16% ड्रॉप हो चुके हैं। मतलब मैं पहले आपको दिखा चुका हूँ 16% ड्रॉप मतलब कोई छोटा मोटा ड्रॉप नहीं है, बहुत बड़ा ड्रॉप, बहुत बड़ा आ, एक फॉलिंग आपको ऑब्वियसली देखने को मिला। तो ये प्रेशर है, मार्केट के लिए प्रेशर है और कंपनी के लिए ऊपर की भी बहुत ज़्यादा प्रेशर है। तो इसी के डिटेल्स यहाँ पे दिया गया है। तो ये सेकेंड न्यूज बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये वायर नहीं रुका और ये आ, मतलब वायर चलता रहा तो सिर्फ ऑटो इंडस्ट्रीज में नहीं, हर इंडस्ट्रीज के ऊपर प्रेशर रहेगा और हर इंडस्ट्रीज गिरते रहेंगे, मार्केट भी हम गिरते रहेंगे, क्योंकि मार्केट 16,500 की रेंज तक आ चुके हैं निफ्टी। तो आप खुद ही देख लीजिए 18,000 के ऊपर चल रहा था तो वो 16,500 मतलब करीबन करीबन कितना दो हज़ार परसेंट तक यहाँ पे देखने को मिला है गिरावट। तो कोई छोटा मोटा गिरावट तो नहीं है, तो इसके ऊपर भी आपको फोकस होना चाहिए। तो क्या अभी इस कंपनी के ऊपर निवेश करना चाहिए? तो उसके लिए आपको कंपनी के डिटेल्स देखना चाहिए। तो देखिए सबसे पहले मैं शेयर होल्डिंग पैटर्न आपको दिखा देता हूँ। कंपनी के जो प्रोमोटर है, प्रोमोटर के पास 34% होल्डिंग है, तो thirty four, thirty four percent promoter के पास है। और भी देखिए इसका जो अलग अलग प्रोमोटर है, कुल मिलाकर जो प्रोमोटर है 53% होल्डिंग प्रोमोटर के पास है। और म्यूचुअल फंड के पास 5% है, एफ के पास 10% है, पब्लिक के पास इस कंपनी के ज़्यादा शेयर्स है, 22.85% पब्लिक के पास है। तो यहाँ पे आधा सेगमेंट भी माल उठा कर रखा है 8.2%। तो ओवरऑल बात करूँ, हर किसी के पास इस कंपनी का हिस्सेदारी है, तो ज़्यादातर माल पब्लिक के पास है। यही सबसे थोड़ा सा खतरे के मूवमेंट है, क्योंकि पब्लिक के पास ज़्यादा माल होगा तो कुछ भी मोनोपोलिट मोनोपोलेट हो सकते हैं, मगर म्यूचुअल फंड और इंस्टीट्यूशन के पास अगर माल ज़्यादा होगा तो मोनोपोलेट होने का चांसेस ज़्यादा कम रहेगा। तो फिर भी देखिए मैं कंपनी के बारे में थोड़ा सा जानकारी भी आपको दे दूं, तो कोई कंपनी कोई छोटा मोटा कंपनी नहीं है, 95,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। तो एक, एक लाख करोड़ अ, मतलब टच करने वाला है। तो इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन एक लार्ज कैप कंपनी बोल सकते हैं। कंपनी के देखिए इंडस्ट्रीज पी रेशियो 16 है, इसका खुद का पी रेशियो भी 16 है। कंपनी का return of equity and return of capital employed आपको बहुत शानदार देखने को मिलेगा, बहुत अच्छा देखने को मिलेगा, 25%, 19%। कंपनी के देखिए कर्जा फ्री, डेट फ्री कंपनी आप बोल सकते हैं, क्योंकि ना के बराबर कर्जा है, 122 करोड़ का कर्जा। जो कंपनी 4800 करोड़ कमा रहा है उसके पास 100 करोड़ का कर्जा कुछ भी नहीं है। कंपनी के प्रोमोटर के पास तो मैं पहले ही बता चुका हूँ 53% होल्डिंग है।
ईपीएस अर्निंग पर शेयर देख लीजिए 214 रुपीज, कितना शानदार अर्निंग अर्निंग कर रहे हैं पर शेयर में, अच्छा खासा अर्निंग है। तो रिटर्न ऑफ इक्विटी देख लीजिए, रिटर्न ऑफ इक्विटी जो है, रिटर्न ऑफ इक्विटी के बारे में बात करूँ तो मैं पहले ही बता चुका रिटर्न ऑफ इक्विटी 19.8%। तो आरओई जो है वो 19.8% रिटर्न ऑफ इक्विटी है, शानदार रिटर्न ऑफ इक्विटी यहाँ पे देखने को मिला। तो कंपनी के हाथ में करीबन थ्री थाउजेंड करोड़ तक यहाँ पे कैश है। तो इंडिया के देखिए नंबर वन कंपनी है बजाज ऑटो, क्योंकि two wheeler and three wheeler बनाने वाला जितने सारे कंपनीज है उनमें से अतुल ऑटो और बजाज ऑटो और टीवीएस मोटर भी है। तो इस सारे के सारे कंपनी को एक साथ जोड़कर देखा जाए तो इंडिया का नंबर वन कंपनी है बजाज ऑटो। तो इस कंपनी का जो सेल्स का रिपोर्ट है, कंपनी जिस तरीके से प्रॉफिट कर रहा है वो भी आपको देखना चाहिए। कंपनी देखिए अच्छा खासा सेल्स का रिपोर्ट साल भर में दिखा रहा है। देखिए एक मंथ में सेल्स डाउन हो गया, इसका मतलब ये नहीं कंपनी खराब हो गया। कंपनी का हर मंथ की रिपोर्ट देखना चाहिए, हर ईयर की रिपोर्ट देखना चाहिए, तभी आपको पता चलेगा कि हाँ कंपनी किस तरीके से प्रॉफिट कमा के दे रहा है। देखिए साल भर के बारे में बात करूँ तो कंपनी जिस तरीके से इनकम किया उससे बहुत कम एक्सपेंस भी करते हैं और इंटरेस्ट तो ना के बराबर है, क्योंकि कंपनी उतना ज़्यादा कर्जा नहीं लेते हैं। कंपनी के हाथ में इसीलिए ज़्यादातर मार्जिन बच जाता है। आप खुद ही देख लीजिए चार हज़ार तीन हज़ार पहले करोड़ का प्रॉफिट हुआ था, अभी पाँच हज़ार तक पहुंच चुके हैं। इसका मतलब है कंपनी ज़बरदस्त प्रॉफिट भी कर रहा है। देखिए कंपनी का प्रॉफिट ज़बरदस्त हो रहा है तो उस कंपनी के ऊपर आपको बना रहना चाहिए, क्योंकि देखिए कंपनी अभी दस साल में आपको प्रॉफिट दिया, पाँच साल में तीन परसेंट प्रॉफिट दिया, तीन साल में चार परसेंट प्रॉफिट दिया। हाँ एक साल में नेगेटिव लॉसेस दिया क्योंकि कंपनी के प्रेशर बहुत ज़्यादा था। क्योंकि आप चार्ट पैटर्न देखेंगे तो आपको खुद ही पता चलेगा देखिए किस तरीके से प्रेशर यहाँ पे देखने को मिला, अच्छा खासा गिरावट यहाँ पे देखने को मिला है। तो देखिए कंपनी इस तरीके से बहुत बार गिर चुके हैं, फिर भी धीरे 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 करके आप में ही जा रहा है। तो इसके ऊपर आपको जरूर इस कंपनी के ऊपर स्टडी करना चाहिए और लॉन्ग टर्म के लिए जरूर सोचना चाहिए। तो आशा करता हूँ सारे जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और इस चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।